जे स्री कृष्णा राधे राधे आई ये सुनते हैं कलंग चतूर्थी की कथा इवं मंत्र जब चतूर्थी का चंद्र देखने से स्री कृष्ण पर लगा चोरी का कलंग स्यमंतक्मरी की पौरारी कथा इवं मंत्र भाद्र पदमास की चतूर्थी तिथी शुरू होने से लेकर खत्म होने तक चंद्रमा का दर्सन नहीं करना चाहिए यदि भूल से गरेश चतूर्थी के दिन चंद्रमा के दर्सन हो जाए तो मिठ्या दोसे बचाव के लिए इन मंत्रों का जाब करना चाहिए तथा कही गई कथा को सुनना चाहिए आई ये सुनते हैं कलंक दोस की मुक्ती के लिए इस मंत्र को शिर्म प्रसेन मौधित सिंभो जामबवता हत है शुकुमारक मारो दिस्तव ह्रोश्यमंत कर एक बार नंद की सोर ने सनत कुमार से कहा की चतूर्थी के चन्रमा के दर्शन करने से श्री कृष्ण पर जो लाचन लगा था वह शिद्धि बिनायक ब्रत करने से ही दूर हुआ था ऐसा सुनकर शनत कुमारों को आश्चर्य हुआ उन्धोंने पूर ब्रह्मा श्री कृष्ण को कलंग लगने की खथा पुछी तो नंद की सोड ने बताया एक बार जरासन के भैसे श्री कृष्ण समुन्द के मध्यनगरी वशाकर रहने लगे इसी नगरी का नाम आजकर द्वारिका पूरी है द्वारिका पूरी में निवाश करने वाले सत्राजीति आदोंने सुर्यनारायर की अराधना की तब भगवान सुर्यने उसे नित्य आठ भार सोना देने वाले स्य सत्रा जी यादो जब समाज में गया तो स्री कृष्ण ने उस मड़ी को प्राप्त करने की इच्छा व्यक्त की, सत्रा जितने वह मड़ी स्री कृष्ण को न देकर अपने भाई प्रसेंजीत को धी दी, एक दी प्रसेंजी घोडे पर चड़कर सिकार के लिए गया, वहाँ एक सिर ने उसी मा डाला और मरी ले ली, रिच्छो का राजा जामवन, उस सिंको मार कर मरी लेकर गुफा में चला गया, जब प्रसेंजी कहे दिनों तक सिकार सी न लवटा तो सत्राजित को बड़ा दुख हुआ, उसने सोचा स्री कृष्ण ने ही मरी प्राप्त करने के लिए उसका वध कर दिया, अतह बिना किसी प्रकार की जानकारी जुटाए, उसने प्रचार कर दिया कि स्री कृष्ण ने प्रसेंजीत को मार कर स्यमन तक मरी छेन ली है, इस लोग निंडा के निवारण के लिए श्री कृष्ण बहुत से लोगों की साथ प्रसेंजीत को धुद्ने बन में गए, वहाँ पर प्रसेंजीत को सेर द्वारा मार डालना और सेर को रिच द्वारा मारने के चिन उन्हें मिल गए, रिच के पैरों की खोज करते करे, वे जामवंद की गुफा पर पहुचे और गुफा की भीतर चले गए, वहाँ उन्होंने देखा की जामवंद की पुत्री उस मड़ी से खेल रही है, स्री क्रिष्ण को देखते ही, जामवं युद के लिए तैयार हो गया, युद छुड गया गुफा के बाहर स्री क्रिष्ण की साथियों ने उनकी साथ दिन तक प्रतिछा की, फिर वे लोग उनके बध को जानकर पश्चाताप करते हुए, द्वारिका पूरी लोट गए, इधर 21 दिन तक लगातार युद करने पर भी, जामवं स्री क्रिष्ण को पराजित न कर सका, तब उसने सोचा करें, यह वह उतार तो नहीं, जिसके लिए मुझे रामचंद्र जी का बरदान मिला था, यह पुष्टी होने पर, उसने अपनी कर्णा का विबा स्री में दे दी, श्री क्रिष्ण जब मरी लेकर वापस आये तो सत्राजीद अपने किये पर बहुत लग्जीद हुआ, इस लग्जा से मुक्त होने के लिए, उसने भी अपनी पुत्री का विबा, स्री क्रिष्ण के साथ कर दिया, कुछ समय के बाद श्री कृष्ण किसी काम से इंद्रप्रस चले गए तब अकुरू तथा रितु बर्मा की राज से सतधन्वा यादोंने सत्राजित को मार कर मरी अपने कबजे में लेली सत्राजित की मौद का समाचा जब स्री कृष्ण को मिला तो वे ततकार द्वारिका पहुचे वे सध्धन्वा को मार कर मड़ी छिन्ने को तैयार हो गए इस कारे में सहायता के लिए बलिराम भी तैयार थे यह जानकर सध्धन्वा मड़ी अकुरूर को दे दी और श्वयम भाग निकला श्री किष्ण ने उसका पीछा करके उसे मार तो डाला पर मड़ी उन्हीं नहीं मिल पाई बलराम भी वहाँ पहुचे स्री किष्ण ने उन्हीं बताया की मड़ी इसके पास नहीं है बलराम जी को विश्वास न हुआ वे अप्रशन होकर विदर्व चले गए श्री कृष्ण के द्वारिका लवटने पर लोगों ने उनका भारी अपमान किया ततका यह समाचार फरल गया की स्यमंतक मरी की लोब हुई श्री कृष्ण ने अपने भाई को भी त्याग दिया श्री कृष्ण इस अकारण प्राप्त अपमान की सोक में डूबे थे की सहसा वहाँ नारत जी आ गए उन्होंने श्री कृष्ण जी को बताया आपने भाद्रपत सुक्लचतूथी के चंद्रमा का दर्शन किया था इसी कारण आपको इस तरह लांचित होना पड़ा श्री कृष्ण ने पूछा चौथ की चंद्रमा को ऐसा क्या हो गया है जिसके कारण उसके दर्शन मातर से मनुष्य कलंकित होता है तब नारत जी बोले एक बार ब्रह्मा जी ने चतूर्थी के दिन गरेश जी का ब्रत किया गरेश जी ने प्रकट होकर बर्मांगनी को कहा तो उन्होंने मांगा की मुझे स्रिष्टी की रचना करने का मोह न हो गरेश जी जो ही तथास्त कहकर चलने लगे उनके बिचित्र ब्यक्तित्व को देखकर चन्रमा ने उपहास किया इस पर गरेश जी ने रुष्ट होकर चन्रमा को स्राप दिया की आज सी कोई तुम्हारा मुख नहीं देखना चाहेगा स्राप देखकर गरेश जी अपने लोग चले गए और चन्रमा मान सरुवर की कुम्धिम्यों में जाचिपा चन्रमा के विना प्रार्यों को बड़ा कष्ट हुआ उनके कष्ट को देखकर ब्रह्मा जी की आज्या से सारे देवताओं के ब्रत से प्रशन होकर गरेश जी ने वरदान दिया की अब चन्रमा स्राप से मुक्तो हो जाएगा पर भाद्रपत शुक चतोथी को जो भी चन्रमा की दर्सन करेगा उसे चोरी आदिका जूथा लाच्छन जरूर लगेगा किन्तो जो मनुश्य प्रतेक दुटिया को दर्सन करता रहेगा वह इस लाच्छन से बच जाएगा इस चतोथी को शिद्धी बनायक ब्रत करने से सारे दोस छुट जाएगे यह सुनकर देवता अपने अपने अस्थान को चले गए इस प्रकार भात्रपद सुक्लचतोथी को चन्रमा का दर्सन करने से आपको यह कलंक लगा है तब स्रीकृष्ण ने कलंक से मुक्थ होने के लिए यही ब्रत किया था कुरू छेत्र में युद्वे युधिष्ठिर ने भगवान स्रीकृष्ण से पूछा भगवन मनुष्य की मनो कामना सिध्धी का कौन सा उपाय है किस प्रकार मनुष्य धन, पुत्र, शवभाग्य तथा बिजय प्राप्त कर सकता है यह सुनकर स्रीकृष्ण ने उत्तर दिया यदि तुम पार्वती पुत्र स्री गरेश का बिधी पुर्वक पूजन करो तो निश्चे ही तुम्हे सब कुछ प्राप्त हो जाएगा तब स्रीकृष्ण की आज्ञा से ही युधिष्ठिर ने गरेश्च तोर्थी का ब्रद करके महा भारत का युद्ध जीता था